प्यारे बच्चों नमस्कार। आप सी नाइन मेथड का पहला लेक्चर मेरा देखा और हम उम्मीद करते हैं कि उसे आप एक दो बार जरूर देखे होंगे और उसको 100% आप क्लियर कर लिए होंगे। अगर क्लियर नहीं हुआ है तो एक आध दो बार उसे और आप देख लें, उसके बाद इस लेक्चर में आप आएँ, ठीक है। उसमें हम बोले थे कि आज के क्लास में हम बात करेंगे भिन्न पर कि अगर भिन्न दिया हुआ हो, ठीक है, फ्रैक्शन दिया हुआ हो या भाग जिसको कहो या भाग, ठीक है ना, तो सी नाइन इस पर हम कैसे लगाएंगे। अगर फ्रैक्शन की बात करें तो सी नाइन हम कैसे लगाएंगे, इसकी बात करने की बात किए थे हम, है ना। फ्रैक्शन में, डिवीजन में, मतलब भिन्न और भाग में सी नाइन का यूज कैसे करेंगे। चलिए यहाँ पे थोड़ा सा गौर करिएगा, पहले आप कंसेप्ट को समझ लें, उसके बाद है ना आगे एग्जाम्पल करेंगे, आपको क्लियर हो जाएगा। देखिएगा यहाँ पे गौर से, आप जब कोई भी भिन्न लिखते हैं तो उसके हर में या तो एक आएगा, सिंगल डिजिट की बात कर रहे हैं, सिंगल डिजिट या तो एक आएगा या दो आएगा या तीन आएगा या चार आएगा या पाँच आएगा या छः आएगा या सात आएगा या आठ आएगा या नौ आएगा। नौ का मतलब जीरो, नौ हो या जीरो हो कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों एक ही चीज है। नौ मीन्स जीरो हम पहले भी जानते हैं। सी नाइन के अंदर नौ बराबर जीरो और जीरो बराबर नौ, ये मेरा कंसेप्ट में शामिल है, ठीक है। तो अंश में कुछ भी हो हमें कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, एबीसीडी अंश में कोई भी टर्म रहे हमें कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, लेकिन हर में क्या है उससे प्रभाव पड़ेगा। ओके, तो ध्यान दीजिएगा, अगर यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, पाँच बटा एक लिखते हैं, इसको क्या पढ़ते हैं आप, पाँच। आप कहते हैं सात बाई वन, मतलब क्या कहते हैं आप इसको सात। आप कहते हैं अठारह बाई वन, तो इसको क्या कहते हैं अठारह। मतलब ये हम बताना चाह रहे हैं कि अगर हर में एक आता है तो उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। एक को आप अनदेखा करके क्या लिख देते हैं पांच, हर वाला एक को अनदेखा करके क्या लिख देते हैं सात, लेकिन एक के अलावा कोई भी टर्म अगर आता है तो प्रभाव पड़ता है। यहाँ पे ध्यान दीजिए, इसके हर में क्या है एक, इसके हर में क्या है एक, अतः अंश को सिर्फ देखना है, ठीक है। लेकिन जिसमें एक नहीं है, जिसमें एक नहीं है तो हमें कोशिश करना है इसको एक बनाने का, ठीक है, हमें कोशिश करना है इसको एक बनाने का। तो सोचना है कि इसमें कितना से हम ऊपर नीचे गुना कर दें कि एक आ जाए। तो अगर हम पांच से गुना करेंगे तो पांच दूना दस, कितना हो जाएगा दस, दस का मतलब क्या हो जाएगा एक आ जाएगा। तो अतः ऊपर नीचे किससे गुना कर देंगे हम पांच से कर देंगे। पांच से गुना करने पर क्या हो जाएगा, नीचे एक बन जाएगा, अतः नीचे वाला को हम भूल जाएंगे और ऊपर वाला से कैलकुलेट कर लेंगे। उसी प्रकार से अगर तीन है तो तीन में आप कितना से गुना करेंगे कि एक आएगा, तीन में आप कितना से गुना करेंगे कि एक आएगा, तो आपको कोई टर्म ही नहीं मिलेगा, ठीक है। तीन को एक नहीं बनाया जा सकता है, तीन में कितनों से गुना करिएगा तो एक नहीं आएगा। ओके, चार की बात करें तो देखो अगर यहाँ पे सात से गुना कर दें, चार में नीचे करेंगे तो ऊपर भी सात से करना पड़ेगा, तो सच्चों के अट्ठाईस, अट्ठाईस का मतलब आठ, दो प्लस आठ मतलब दस, दस का मतलब क्या हो जाएगा एक हो जाएगा। ओके, मतलब अगर चार है तो आठ से सात से गुना करने के बाद उसका मान एक बन जाएगा। अगर पांच है तो दो से गुना करने पर पांच दूनी दस, एक बन जाएगा। पांच दूनी दस का मतलब एक। छह को भी आप कन्वर्ट एक के रूप में नहीं कर सकते हैं। सात है तो इसमें आप चार से गुना करेंगे तो सच्चों के अट्ठाईस, अट्ठाईस का मतलब आठ दो दस, दस का मतलब एक हो जाएगा। उसके बाद अगर आठ है तो इसमें अगर ऊपर नीचे आठ से गुना कर देंगे तो अठी अठी चौंसठ, अठी अठी चौंसठ, चौंसठ का मतलब दस, दस का मतलब एक हो जाएगा, है ना। नौ को भी आप कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं। मतलब इसको देखने के बाद पता हमको चला कि दो है तो पांच से और पांच है तो दो से, दो है तो पांच से और पांच है तो दो से, ठीक है। मतलब इसको सीधे लिख लेते हैं दो बाई पांच, दो बाई पांच, मतलब हर में अगर पांच है तो दो से गुना करना है, और हर में अगर दो है तो पांच से गुना करना है। उसी प्रकार से यहां पर देखिए चार सात, यहां पे अगर हर में चार है तो सात से, और हर में सात है तो चार से, सात से एक दूसरे का वेरी करेगा। मतलब आपको दूसरी बात याद ये रखना है कि चार बटा सात, मतलब हर में अगर सात है तो चार से गुना करेंगे, हर में अगर चार है तो सात से गुना करेंगे। तीसरा कंसेप्ट यहां पे देखिए ए वाला, ठीक है ना, ए वाला, अगर हर में आठ है, हर में आठ है तो ऊपर नीचे आठ से गुना करना है, ठीक है, बस हर में आठ है तो ऊपर नीचे आठ से गुना करना है। लेकिन बच क्या गया तीन, अगर हर में आपका तीन है, सॉरी, अगर हर में आपका तीन है या हर में आपका छह है या हर में अगर आपका नौ है, नौ को आप जीरो भी कर सकते हैं, तो इसको कन्वर्ट आप एक के रूप में नहीं कर सकते हैं। अतः यहां पे हम डायरेक्ट सी आई नहीं लगा सकते हैं, यहां पे हम डायरेक्ट सी आई नहीं लगा सकते हैं, ठीक है, लेकिन यहां पे हम लगा सकते हैं। हम सिंगल डिजिट की मान कर रहे हैं, ध्यान रहे, हम संख्या की बात नहीं कर रहे हैं, हम इसकी बात कर रहे हैं। जैसे तीन चार पांच है तो चार तीन सात पांच बारह मतलब तीन, हम इस सिंगल डिजिट की बात कर रहे हैं, संख्या की बात नहीं कर रहे हैं। ऐसे हम एग्जाम्पल करेंगे तो ये बात आपका क्लियर हो जाएगी। इसको अब हम हटा देते हैं, ठीक है। अब यहां पे गौर कीजिए, मैंने देखा कि हर में अगर तीन हो या छह हो या नौ हो तो उसको एक के रूप में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में हम करेंगे क्या कि यदि हर में तीन और छह है तो सबसे पहला काम आपका होगा कि ऊपर नीचे तीन से भाग देकर इस तीन या छह को हटाने का आप प्रयास करेंगे, ठीक है। अगर हट गया तब सी नाइन का यूज आप कर सकेंगे, हट जाएगा उसके बाद ही आप सी नाइन का यूज कर सकेंगे। अगर नहीं हटा तो इसका मान समझ लेना है कि आसनतः आने वाला है, मतलब पूरा पूरा नहीं कटने वाला है, अतः अतः इस पर सी नाइन का यूज हम नहीं कर सकेंगे, ठीक है। एग्जाम्पल में सारी बात को हम क्लियर कर देंगे। यही क्रिया हमें नौ में करना है, यही क्रिया हमें किसमें करना है, नौ में करना है। इसमें क्या करना है, ऊपर नीचे नौ से भाग देकर, भाग देकर नौ को हटाने का प्रयास। अगर हट जाता है तो सी नाइन का यूज कर लेंगे, और नहीं हटता है तो सी नाइन का यूज नहीं करेंगे। और हर में अगर ये चीज हो, चाहे दो हो या चार हो या पांच हो या सात हो या आठ हो, तब तो आराम से करेंगे। कैसे करेंगे, जैसे मान लीजिए कि हमारा यहाँ पे क्वेश्चन बन जाता है तीन सौ पंद्रह बटा दो आ रहा है, सपोज मान लीजिए, और इसका हमें सिंगल डिजिट निकालना है, इसका हमें सिंगल डिजिट निकालना है, तो क्या करेंगे, तो फौरन देंगे हर में कितना है, दो है, हर में कितना है, दो है, तो दो है तो फौरन ऊपर पांच सौ गुना कर देंगे, नीचे कुछ नहीं करना है। नीचे दो को चूंकि हम ऊपर नीचे दोनों में हम पांच सौ गुना किए है ना, तो पांच दूनी दस का मतलब नीचे क्या हो गया, एक। अतः ये पांच से गुना क्यों करें, इसका तो एक होने का मतलब इसको छोड़ ही देना है। अतः सीधे यहाँ पे क्या करेंगे कि अगर हर में दो है तो समझ जाएंगे कि ऊपर नीचे पांच सौ गुना करना है, तो सिर्फ ऊपर आप पांच से गुना कर दीजिएगा और सी नाइन से निकाल लीजिएगा। तीन एक चार पांच नौ मतलब जीरो, जीरो गुना पांच मतलब जीरो, इसका सिंगल डिजिट कितना होगा, जीरो आएगा। जैसे मान लीजिए सात आठ एक आ गया, अब बटा में यहाँ पे आ गया सात, सपोज मान लेते हैं, तो तुरंत देखेंगे बटा में क्या है, सात आ रहा है, या सात का मतलब ऐसा है मतलब सोलह है, ठीक है। तो तुरंत हम हर को देखेंगे, हर में क्या आ रहा है, सिंगल डिजिट सात आ रहा है, हर में क्या आ रहा है, सात आ रहा है, तो सिर्फ ऊपर आप चार से गुना कर देंगे, क्योंकि सात आएगा तो चार से, चार आएगा तो सात से, नीचे हम नहीं, नीचे चार से हम गुना नहीं कर रहे हैं, ठीक है। इसीलिए कि मतलब हमको पता है सात चौ अट्ठाईस, अट्ठाईस मतलब दस, दस का मतलब एक, ये क्या हो जाना है सिंगल डिजिट में एक हो जाना है, मतलब इसको जब हल करेंगे तो आठ नौ मतलब जीरो, सात सात चौ अट्ठाईस, अट्ठाईस मतलब एक, इसका आंसर एक आएगा, सिंगल डिजिट कितना आएगा, एक आएगा। चलिए ये बात भी आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो आगे बढ़े कि और एग्जांपल करें, लो एक एग्जांपल और कर देते हैं। मान लो कि हमारा क्वेश्चन आ गया तीन सौ पंद्रह बटा दो सौ पाँच, ठीक है, दो सौ पंद्रह, दो सौ पंद्रह, ऐसा कुछ क्वेश्चन आ गया। अब हमको सिंगल डिजिट में बदलना है, तो कैसे बदलेंगे, तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, पहले नीचे देखिएगा, नीचे कितना आ रहा है, पाँच एक छह अदू आठ, ध्यान देना है, पाँच एक छह अदू आठ आ रहा है, कितना आ रहा है, आठ। जब नीचे आठ आवे तो ऊपर भी आठ से क्या कर देना है, गुना कर देना है, है ना, आठ आवे तो आठ से, बस इतने काम है। नीचे का काम क्या हो गया मेरा, समाप्त हो गया, नीचे से आपको कोई मतलब नहीं है। ऊपर आइए, पांच एक छह तीन नौ, नौ मतलब जीरो, जीरो गुना आठ मतलब क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। चलिए यहाँ पे आपको थोड़ा सा हल्का सा पहली बार सीख रहे हैं तो हल्का सा परेशानी हो सकती है, लेकिन एग्जाम्पल करेंगे तो आपका क्लियर हो जाएगा। ऐसे भी आप सोच सकते हैं, देख सकते हैं, अगर ये क्वेश्चन आपके, चूंकि प्रीवियस ईयर का ही क्वेश्चन उठाकर डाल रहे हैं हम, अपने से बनाकर नहीं डाल रहे हैं, ठीक है। अब आप सोच सकते हैं कि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पकड़ा जाएगा तो आप क्या करेंगे, कैसे हल करेंगे, ठीक है। अगर सी नाइन मेथड आपके पास ना हो तो कैलकुलेशन करने में अच्छा खासा वक्त ले लेगा, हाँ या ना, ईमानदारी से बोलिए, बिल्कुल लेगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपके पास सी नाइन है तो देखिए कितना झटके में इसका हम गुना करते हैं, है ना। यहाँ पे आइए, परसेंटेज हो या दशमलव हो उसको छोड़ देना है, देखना ही नहीं है उसको, बिल्कुल नहीं देखना है, वो मेरे काम का कोई चीज का नहीं है सी नाइन में, ओके। तो यहाँ पर देखिए आठ एक नौ मतलब जीरो, कितना हो गया, ये दो हो गया, ठीक है। ऐसे हम लिख रहे हैं आपके लिए, आप कर सकते हैं दो सात दूनी चौदह, ऐसे कर सकते हैं आप, लेकिन हम लिख रहे हैं आठ एक नौ मतलब जीरो, कितना आ गया दो, आठ दूनी सोलह मतलब ये कितना हो गया सात। यहाँ पे आइएगा तो छः छः एक सात चार ग्यारह, ग्यारह मतलब दो, पांच या पंद्रह मतलब छः, यहाँ पे आ गया दो, मतलब आपका कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन बन गया सात दूनी चौदह, चौदह मतलब पांच, छह दूनी बारह, बारह मतलब तीन, तब पांच में से तीन गया, बच गया दो, बराबर दो ऑफ भाट। फिर से देखिए दो सते चौदह, चौदह मतलब हो जाएगा पांच, माइनस छह दूनी बारह, बारह मतलब हो जाएगा तीन, पांच में से तीन गया दो, बराबर इधर का क्रिया है दो ऑफ भाट मतलब दो गुना भाट, ठीक है। यहाँ पे गौर से समझना है, अब बहुत सारे विद्यार्थी भाट बराबर क्या करेंगे, दो बटा टू, यहां तक तो ठीक है, लेकिन इसके बाद इसको काट कर आप एक नहीं बनाइएगा, कभी नहीं सिंगल डिजिट के मान को काटना चाहिए, है ना। हाँ संख्या को काटिएगा, लेकिन सिंगल डिजिट में जब कन्वर्ट आप करके इसको हल कर रहे हैं तो भाग वाला मतलब बटा वाला मतलब फ्रैक्शन वाला को ऐसे करके काटना नहीं है, ठीक है। करना क्या है सो बता रहे हैं, ये दो बटा टू आ गया तो इसको काटना नहीं है, कभी आपका आंसर गलत आ सकता है या कभी आंसर आपका सही आ सकता है, अतः यहाँ पे ध्यान देना, इसको काटना नहीं है। करना क्या है, देखना है नीचे क्या है दो, जब नीचे दो होता है तो ऊपर में के से गुना कर देते हैं या पांच से, मतलब हो जाता है पांच दूनी दस मतलब एक। नीचे वाला को भूल जाना है, नीचे दो है तो पांच से गुना कर कर नीचे वाला को भूल जाना है, मतलब पांच दूनी दस का मतलब एक, मतलब जिसका भी सिंगल डिजिट मान एक आएगा वह मेरा आंसर होगा। करके देखते हैं, नौ मतलब जीरो, सौ पाँच ग्यारह मतलब दो, ये मेरा आंसर नहीं हो सकता है। नौ मतलब जीरो, नौ मतलब जीरो कितना हो गया छह, ये भी नहीं मेरा आंसर हो सकता है। चार एक पांच, ये भी नहीं मेरा आंसर हो सकता है। अब तो एक ही बच गया, तो आठ एक नौ मतलब जीरो कितना आया एक, अतः ये मेरा सही उत्तर होगा। ओके, पहली बार देख रहे हैं, अगर कोई प्रॉब्लम होता है तो वीडियो को स्लो भी करके आप देख सकते हैं, वीडियो को फास्ट भी करके आप देख सकते हैं, या फिर शुरू से पुनः दोबारा दोबारा भी आप देख सकते हैं। और जब तक आपको देखना है जब तक ये हंड्रेड परसेंट क्लियर ना हो जाए, मतलब कॉपी में नहीं दिमाग में क्लियर होना चाहिए, क्योंकि ये सारा चैप्टर में आपको, ऐसे भी आप कोई भी चैप्टर पढ़ते हैं तो उसको हल करने का तरीका बताया जाता है। कैलकुलेशन जो होता है वो तो आपको खुद ही ना करना पड़ता है, तो ये कैलकुलेशन का पार्ट को तो कम करने का प्रक्रिया है, अतः इस हर हालत में आपको चाहिए ही चाहिए। यही प्रत्येक बच्चे को परेशान करता है, आपको परेशान नहीं करना चाहिए। अब यहाँ पे गौर करिए, इस क्वेश्चन को भी गौर से देखें। अगर आपके पास सी नाइन मेथड नहीं होता तो क्या करते आप, तो कहीं ना कहीं कैलकुलेशन करते और ऐसा कैसा आप अपना वक्त गवा देते, नहीं। लेकिन मेरे पास अब सी नाइन आ चुका है, यूज करते हैं, ठीक है, और देखते हैं कैसे हल करते हैं। पांच या तीन आठ, ये भी प्रीवियस ईयर में आया हुआ क्वेश्चन है। पांच या तीन आठ, दो एक तीन, पांच दो सात, है ना, आठ सौ चौदह अदो सोलह मतलब सात। जैसे भी इसको सिंगल में बदलिएगा कोई अंतर नहीं आएगा, जिस ढंग से भी आप बनाइए, ठीक है। देखिए पांच तीन आठ, दो एक तीन, पांच दो सात, आठ सौ चौदह अदो सोलह, सोलह मतलब सात, या आठ सौ चौदह मतलब पांच अदो सात। यहाँ पे आइए पांच, ये हमारा सिंगल डिजिट में कन्वर्ट हो गया। चलिए तो ये हो गया। अब हो गया आठ तिया चौबीस, चौबीस का मतलब हो गया छह प्लस सात सत्ते उनचास, उनचास का मतलब हो गया चार, है ना, ऐसे उनचास का मतलब नौ का मतलब जीरो बराबर भाट गुना पांच। इसको हल करेंगे तो छह चार दस, छह चार दस मतलब होगा एक बराबर भाट गुना फाइव, या भाट बराबर क्या हो जाएगा एक बटा पांच, भाट बराबर क्या होगा एक बटा पांच। अब एक बटा पांच आ गया तो आपको पता है कि क्या करना है, हर में पांच है तो ऊपर नीचे दो से गुना कर देना है। क्यों भाई, ताकि नीचे एक में बदल जाए। पांच दूनी दस का मतलब क्या हो जाएगा, नीचे एक मतलब ये हो जाएगा दो बटा एक, जिसको आप कहेंगे क्या दो। लेकिन ये प्रक्रिया करने वक्त नीचे गुना दो से क्यों करेंगे, क्योंकि उसको तो अंत में एक में कन्वर्ट करके छोड़ ही दिए हैं बेचारा को, नहीं। अतः करना क्या है, गौर से देखिए, तो एक बटा पांच आ गया, हमें दिखाई दे रहा है कि नीचे पांच है, अतः सिर्फ ऊपर दो से गुना करके आप काम चला लेंगे, नीचे वाला को तो छोड़ ही देना है, नीचे पांच तो ऊपर दो से गुना कर दीजिए, मतलब सिंगल डिजिट मान कितना आया दो। अब इसमें देख लीजिए किसका दो आता है, तो नौ मतलब जीरो, पांच दो सात, ये मेरा आंसर नहीं होगा। पांच पांच दस मतलब एक, एक आठ नौ, नौ मतलब जीरो कितना हो जाएगा ये दो, ये भी ये उत्तर मेरा होगा नहीं दो। यहां पर देखिए शून्य मतलब जीरो, आठ सौ चौदह, चौदह मतलब पांच, ये नहीं होगा। नौ, नौ मतलब जीरो, आठ सौ सोलह, सोलह में सात तीन दस मतलब एक, ये भी मेरा आंसर नहीं होगा। मेरा आंसर कौन होगा बी, अतः बी मेरा सही उत्तर होगा, ठीक है। तो उम्मीद है कि ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, ठीक है। चलिए हल करिए। तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, कि हर में कितना आ रहा है। देखो यहाँ पे हम डिटेल कर देते हैं, तीन डबल जीरो चार पांच बटा चार सौ पंद्रह है, नहीं तो हर में हमको दिखाई दे रहा है कि ये है, तो पांच चार नौ मतलब जीरो, हर में क्या आ रहा है एक आ रहा है, हर में क्या आ रहा है एक आ रहा है, तो सिर्फ ऊपर वाला का क्रिया कर लेना है। हर में तो एक आ गया सिंगल मान निकाले तो ऊपर का चार तीन सात पांच बारह मतलब तीन, मतलब मेरा आंसर कितना आ जाएगा? तीन। लेकिन इसके बदले ऐसे नहीं लिखना है, भागा का मतलब बटा होता है, भागा का मतलब बटा होता है, तो ये बात को आप भूल जाइए, है ना। पहले हर वाला देखना है, हर में है, है ना। तो पांच चार नौ मतलब जीरो एक, हर में कितना आ गया? एक आ गया। हर में कितना आ गया? एक। तो नीचे वाला को छोड़ दीजिए, ऊपर का क्रिया कीजिए, पांच चार नौ मतलब जीरो, आपका आंसर कितना आ जाएगा? तीन। मतलब सिंगल डिमांड कितना हो जाएगा? तीन। देख लीजिए कौन है, तो सात एक आठ तीन ग्यारह मतलब दो, ये आपका आंसर नहीं हो सकता है। सात दो नौ मतलब जीरो कितना हो गया? तीन हो सकता है। सात तीन दस मतलब एक तीन चार, ये भी आपका आंसर नहीं होगा। सात दो नौ मतलब जीरो कितना हो जाएगा? पांच, ये भी आपका आंसर नहीं होगा। कौन होगा बताइए? तो ये होगा नहीं। तो उम्मीद है कि ये भी बात आपको समझ में आया होगा। अब हम यहाँ पे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को, ठीक है, अर्थात एक मिनट, अर्थात क्वेश्चन नंबर ग्यारह को समझ रहे हैं कि आप लोग अब बना भी रहे होंगे इसको, नहीं बना भी लेंगे। अगर वैसा बात हो तो वीडियो को रोक कर पहले बना लीजिए, उसके बाद आगे बढ़कर देखिए, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे गौर करिएगा, सबसे पहले आपको हम बताएं कि नीचे वाला को देखना है, गौर से समझिए, नीचे वाला को देखना है। तो नीचे दिखाई दे रहा है नौ मतलब जीरो से नौ मतलब तीन दिखाई दे रहा है, देखो ना नौ मतलब जीरो, छह तीन नौ मतलब जीरो, नीचे में क्या आ रहा है? तीन आ रहा है। मैंने बोला था कि अगर हर में तीन आए या हर में छह आए या हर में नौ आए, नौ का मतलब जीरो भी होता है, तो यहाँ पे इसका यूज डायरेक्ट हम नहीं कर सकेंगे, पहले इसमें से तीन को हटाना होगा, ठीक है, उसके बाद ही इसका हम यूज करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, क्योंकि हमें दशमलव से सी नाइन में मतलब नहीं रहता है, तो पहले देखिए हर से कटता है या नहीं कटता है। तो बिल्कुल सबसे पहले ऊपर नीचे आप तीन से डिवाइड कर दीजिए, ठीक है, क्योंकि तीन आ रहा है, इसका सिंगल डिजिट मान तीन आ रहा है, तो डायरेक्ट इसका यूज नहीं करेंगे, है ना। पहले ये तीन को हटाना होगा, हटाने के लिए क्या करेंगे, ऊपर नीचे तीन से भाग करेंगे और देखेंगे जाता है या नहीं। तो तीन से तो जा रहा है, ग्यारह तिया तैतीस, तीन दो और तीन चल जाएगा, ठीक है। ये तीन से बिल्कुल काटा जाए, एक तीन तिया नौ, आठ तिया चौबीस, छह तिया आठ, आठ तिया चौबीस, एक तीन हो गया, तीन तिया नौ, आठ तिया चौबीस, सौ तिया अट्ठारह, दो नौ तिया सत्ताईस, पाँच तिया पंद्रह, ठीक है। ये दशमलव को नहीं देखिए आप, ये दशमलव को मत देखिए, ठीक है, क्योंकि हमको तो सिंगल डिजिट मान निकालना है। अब यहाँ पे गौर कीजिए, तीन दो पाँच एक छह एक सात, क्या तीन आ रहा है क्या? तीन दो पाँच अदू सात, कितना आ रहा है? सात, तीन चला गया। जब तीन इसमें से चला गया, अब हल कर दीजिए, तो जो ही हार में आपको तीन अदू पांच अदू सात दिखाई दिया तो ऊपर में कैसे गुना कर देंगे, अगर हार में सात दिखाई दिया ऊपर में कैसे गुना कर देंगे, आप फौरन चार से कर देंगे, नीचे सात तो ऊपर कैसे जाएगा, चार जाएगा, ठीक है। ऐसे ऊपर नीचे दोनों चार जाएगा, लेकिन सचो अट्ठाईस का मतलब नीचे एक हो जाएगा। अतः ये प्रक्रिया न करके खाली यही करना है कि नीचे अगर सात आ रहा है तो ऊपर में चार से गुना कर दीजिएगा, हल कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। नौ मतलब जीरो, छह तीन नौ मतलब जीरो, आठ एक नौ मतलब जीरो, क्या बच गया पांच, पांच चौबीस, बीस का मतलब हो गया दो, मतलब जिसका सिंगल डिजिट मान दो आएगा वह मेरा आंसर होगा। देखिए किसका आता है, तो पांच तीन आठ एक नौ मतलब जीरो क्या आ गया, ये एक, ये आपका आंसर नहीं हो सकता है। पांच तीन आठ एक नौ, यहां से पांच तीन आठ एक नौ मतलब जीरो क्या बच गया दो, ये आंसर हो सकता है। पांच तीन आठ एक नौ मतलब जीरो, ये भी आपका आंसर नहीं होगा। पांच चार नौ मतलब जीरो, ये भी आ गया एक, ये भी आपका आंसर नहीं होगा। कौन आंसर होगा आपका, बी आंसर होगा। चलिए बनाइए क्या आएगा आंसर। तो सबसे पहले तो नीचे वाला को देखना है, पांच चार नौ मतलब जीरो, तीन दो पांच, नीचे कितना आ रहा है, पांच आ रहा है, गौर करिए, पांच चार नौ मतलब जीरो, तीन दो पांच, नीचे में क्या आ रहा है, पांच आ रहा है। जो ही नीचे पांच आ रहा है तो ऊपर कैसे गुना होना चाहिए, दो से, बस बताया था ना, नीचे पांच तो ऊपर कैसे गुना होना है, दो से, ऐसे ऊपर नीचे दोनों दो से गुना करते हैं, है ना। लेकिन नीचे वाला हम लिखते नहीं है, क्यों? क्योंकि पांच दो दस का मतलब एक, एक हो जाएगा तो छोड़ना ही पड़ेगा अंत में।
जब अंत में छोड़ना ही है तो पहले ही छोड़ क्यों दें हम, पहले ही छोड़ देते हैं इसको, है ना। तो क्या करते हैं, नीचे पांच आता है तो ऊपर में सिर्फ दो से गुना कर देते हैं, नीचे पांच ऊपर दो से गुना कर दीजिए, हल करिए आंसर। चलिए हल करते हैं। तो चार तीन सात दो नौ मतलब जीरो, पाँच दो दस मतलब क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। एक देखिए किसमें है, तो पाँच तीन आठ एक नौ, नौ मतलब जीरो, ये मेरा आंसर कभी नहीं होगा। पाँच चार नौ जीरो, ए आ गया एक हो सकता है। पाँच दो सात एक आठ, ए भी नहीं होगा आंसर, ठीक है। सात एक आठ पाँच तेरह मतलब चार, ए भी नहीं होगा आंसर। कौन होगा आंसर मेरा, बी होगा। तो ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आया होगा, ठीक है। मजा आ रहा है, ठीक है, थोड़ा गर्मी ज्यादा है लेकिन क्या करें, क्लास भी तो लेना है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम बढ़ते हैं तेरह की हमारा क्वेश्चन है। सबसे पहले यहां देखिए भाग का मतलब क्या होता है, बटा। ये भाग का मतलब यहाँ पे है बटा में उन्नीस, इस बात को समझ रहे हैं ना, उन्नीस का मतलब नौ एक दस एक। फिर से यहाँ पे समझिए, यहाँ पे भाग देकर दिया हुआ था उन्नीस, तो भाग का मतलब बटा होता है, ठीक है। तो बटा में है उन्नीस, उन्नीस का मतलब नौ एक दस एक, तो नीचे एक है तो इससे हमको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सिर्फ इसका कैलकुलेशन करना है। जैसे ऐसे पंद्रह गुना सत्रह सौ छियासी भागा उन्नीस हुआ ना, तो नौ एक दस का मतलब क्या हो गया, एक हो गया। एक को आप देखते हैं क्या, नहीं, खाली इसका कैलकुलेशन करना है आप, आपको सिंगल डिजिट हम यहीं पे निकालेंगे, यहाँ नहीं निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आते हैं तो आठ है एक नौ मतलब जीरो, सात सौ सात छः तेरह मतलब चार, और ये है छः, तो छः चौ चौबीस, चौबीस मतलब क्या हो गया छः बराबर भाट प्लस चार तीन सात दो नौ मतलब जीरो कितना आ गया एक, मतलब भाट बराबर कहीं ना कहीं क्या आ जाएगा पांच। फिर से देखो नौ एक दस मतलब जीरो मतलब एक, नीचे एक आ रहा है अतक ऊपर वाला का खाली क्रिया करना है, पांच एक छः हो गया, ये छः हो गया, सात एक आठ मतलब सॉरी आठ एक नौ मतलब जीरो, सात सौ तेरह मतलब चार, तो चार गुना छः करेगा तो चौबीस, चौबीस का मतलब हो जाएगा छः बराबर भाट प्लस एक, ओके। चार तीन सात दो नौ जीरो एक, ओके, मतलब भाट बराबर एक को इधर लगेगा तो माइनस, तो छह माइनस एक मतलब पाँच। यहाँ पे चेक कर लीजिए, आठ एक नौ मतलब जीरो आठ, ये आपका आंसर नहीं हो सकता है। आठ चार बारह मतलब तीन, ये भी आपका आंसर नहीं हो सकता है। आठ एक नौ मतलब जीरो, ये चार आ रहा है, ये भी आपका आंसर नहीं हो सकता है। यहाँ पे चलिए सात एक आठ सौ चौदह, चौदह मतलब पाँच, देखिए तो ये आंसर हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, अतः आप डी में टिकट मार दीजिए, ठीक है। तो बढ़ते हैं आज के सेशन का अगला क्वेश्चन। ये क्वेश्चन है, आप थोड़ा सा गौर कीजिए, थोड़ा सा अगर इसका हल करिएगा तो कहीं ना कहीं लेंदी होने वाला है, नहीं होने वाला है, बिल्कुल होने वाला है। अगर यहाँ पे सी नाइन का यूज करें तो ये क्वेश्चन हमारा आसान हो सकती है। चलिए सी नाइन का यूज करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर को कहे दो पूर्णांक तीन बटा चार, इसका मतलब क्या होगा, तो आप कहिएगा दो प्लस तीन बटा चार, क्योंकि पूर्णांक के बीच में क्या का चिन्ह होता है, प्लस का होता है। और अगर इसको सिंगल डिजिट में बदलना चाहिएगा तो नीचे चार है, नीचे चार है तो ऊपर सात जाएगा, ये आपको पता हो चुका है, मतलब इक्कीस मतलब तीन और दो पांच, इसका सिंगल डिजिट मान कितना होगा, पांच होगा, ठीक है। अब यहां पे गौर करिए, हमें जिसका वर्गमूल निकालना है उसका सिंगल डिजिट अगर हम निकालना चाहें तो कैसे निकालेंगे। तो ये बात तो आपको पता हो चुका है कि इक्कीस पूर्णांक इक्यावन बटा एक सौ उनहत्तर है, इसका मतलब यहाँ पे क्या है, प्लस है, ठीक है। इसका मतलब इसका सिंगल डिजिट निकाल लेना, इसका निकाल लेना, दोनों को ऐड कर देना है, कर दीजिए। तो यहां पर देखिए हर को पहले देखिए नौ मतलब जीरो छह एक सात, सात नीचे सात आ रहा है तो ऊपर क्या करिएगा, चार से गुना, नीचे सात अगर आ रहा है ऊपर चार से गुना कर देना है और नीचे वाला को छोड़ देना है। तब क्या दिखाई देगा आपको, तो यहां दिखाई देगा छह चौ चौबीस, चौबीस छह चौ चौबीस, चौबीस का मतलब छह, आइए है तीन, तो तीन प्लस छह मतलब नौ, तीन प्लस छह मतलब नौ, बराबर क्या हो जाएगा? ज़ीरो। ठीक है, फिर से समझिए, पहले हर का क्रिया करिए, अगर हर का क्रिया करिएगा भिन्न वाला का तो नौ मतलब ज़ीरो, फिर एक सात, नीचे सात आ रहा है तो ऊपर चार जाएगा, चार जाएगा तो चार से गुना होगा तो छह चौ चौबीस, चौबीस मतलब छह, आई है तीन, छह तीन नौ, नौ का मतलब ज़ीरो, मतलब स्पष्ट है कि इसका वर्गमूल निकालेंगे तो क्या आएगा? ज़ीरो आएगा। एक बात और समझिए, अगर आप सोलह का वर्गमूल निकालते हैं तो कितना आता है? चार आता है। इसका मतलब अगर हम पूछे कि सोलह का वर्गमूल क्या होगा तो चार, उसी प्रकार से इतना का वर्गमूल क्या होगा तो ये में से कोई होगा। अगर ये चार का वर्ग करेंगे तो क्या सोलह आएगा? बिल्कुल आएगा। इसका मतलब अगर इसका ये वर्गमूल दिया है तो इसका अगर हम वर्ग करेंगे तो ये संख्या आना चाहिए, मतलब ज़ीरो आना चाहिए। अरे इसका ये वर्गमूल है, तब ये वर्गमूल आया है तो इसका अगर हम वर्ग करेंगे तो ये संख्या प्राप्त हो जाएगा, मतलब ज़ीरो प्राप्त हो जाएगा। तो देखिए चारों में से कौन सा ऐसा संख्या है जिसको वर्ग करने पर ज़ीरो आता है, है ना। इसका वर्ग करने पर क्या आना चाहिए? ज़ीरो आना चाहिए। देखते हैं, पहले इसका सिंगल निकालें, उसके बाद वर्ग कर लेंगे। तो नीचे चार, नीचे चार, यहाँ प्लस है चिन्ह, नहीं कुछ मतलब क्या प्लस है, नीचे चार तो ऊपर क्या जाएगा सात, तो आठ सत्ते छप्पन, आठ सत्ते छप्पन, छप्पन ऐसे लिखा जाता है, छप्पन मतलब क्या हो जाएगा दो, दो अपान सात, दो अपान सात, सात का वर्ग करेंगे तो सत्ते उनचास मतलब चार आ जाएगा, ज़ीरो आएगा क्या? नहीं आएगा, अतः ये आपका आंसर नहीं होगा। यहाँ पे चलिए, ये प्लस आप समझ रहे हैं ना, बिल्कुल समझ रहे होंगे। इसको अगर हल करिएगा तो आएगा नीचे चार, है ना, चार दूनी आठ मत कर दीजिएगा, हम बोले हैं नीचे आएगा चार तो ऊपर क्या जाएगा सात जाएगा, तो आठ सते पुनः छप्पन आ गया, छप्पन का मतलब क्या होगा दो, यहाँ पे प्लस है तो चार दो छह, छह का वर्ग करिएगा तो आ जाएगा छह छक्का छत्तीस मतलब नौ, नौ का मतलब जीरो, छह छक्का छत्तीस मतलब नौ, नौ का मतलब जीरो, बिल्कुल आ रहा है, अतः ये उत्तर आपका हो सकती है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे नीचे चार है तो ऊपर सात जाना है, जाना या नहीं जाना है? बिल्कुल जाना है। तो सतिया इक्कीस, इक्कीस मतलब तीन, तीन चार सात, सात का वर्ग करेंगे तो हो जाएगा उनचास, उनचास का मतलब होगा चार, ये भी आपका आंसर नहीं होगा। यहाँ पे चलिए, है ना, चार तो ऊपर क्या जाएगा सात, तो सात पच्चीस पैंतीस, पैंतीस का मतलब आठ, आठ अपान तेरह मतलब चार, ये भी आपका आंसर नहीं होगा। आंसर कौन होगा? वो होगा, क्योंकि जो भी सिंगल डिजिट आएगा उसका वर्ग करेंगे तो क्या आना चाहिए? जीरो आना चाहिए। बस इस कंसेप्ट पे इसका आंसर हम निकाल लेंगे। अगर ये क्लास आपको ठीक ठाक लगा है, है ना, और कहीं कोई दिक्कत अगर रह गई है तो एक बार और इसको देख लीजिएगा। हम तो कहेंगे जब तक इसको देखिए जब तक कि हंड्रेड परसेंट कंसेप्ट क्लियर नहीं हो जाती है, क्योंकि ये सारे चैप्टर का मतलब ratio, average, partnership, profit and loss, discount, simple compound, है ना, कोई भी टॉपिक का नाम लीजिए, सब में कैलकुलेशन होता है, बिना जोड़ घटा गुना भाग का कौन सा क्वेश्चन होता है, अतः सब में इसका यूज होना है। ठीक है, हम यहाँ पे सी नाइन जो पढ़ रहे हैं कैलकुलेशन को कमाने के लिए पढ़ रहे हैं, अतः आप इसको कई बार देखें और जब तक देखें जब तक कि आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं हो जाती है। ठीक है, तो बस आज के क्लास में इतना ही, मिलते हैं इसके अगला लेक्चर में कल। ओके, जब तक के लिए धन्यवाद। Okay, bye bye.